इस देश के अंदर महंगाई बढ़ी, बेरोजगारी बढ़ी, अनुसूचित जातियों के हक में हकमारी की गई बड़े पैमाने पर। अभी आपने देखा कि जो है पूर्व में जो केंद्र प्रायोजित एक योजना थी, बाबू जगजीवन राम छात्रावास योजना, उस उस योजना के तहत प्रत्येक प्रखंड मुख्यालय में जो अनुसूचित जाति बहुल्य प्रखंड मुख्य है, उस प्रखंड मुख्यालय में एक सौ छात्र छात्राओं के लिए छात्रावास संचालित कराना था बनाकर। तो इस तरह से उस योजना को केंद्र सरकार ने खत्म कर दिया। आदरणीय जीतन राम मांझी जी का बयान आप लोगों ने सुना होगा। उन्होंने कहा था कि नीतीश कुमार जी ने मुख्यमंत्री का पद मुझे सौंप कर एक ऐतिहासिक काम किया, ऐसा कोई कर नहीं सकता है। और मैं जिंदगी भर नीतीश कुमार जी के साथ हूँ, उन जब तक जिंदा रहूँगा राजनीतिक रूप से नीतीश जी का साथ देता रहूँगा। दूसरा जो है पिछड़ी अति पिछड़ी जातियों के बच्चों का जो एक क्लास से लेकर आठ क्लास तक के बच्चों को जो छात्रवृत्ति दी जाती थी, उस छात्रवृत्ति को भी केंद्र सरकार ने बंद कर दिया। तो ये संतोष सुमन जी इस्तीफा सौंपे हैं, इसकी जानकारी हमें भी मिली है। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ इस संदर्भ में, जहाँ तक हक और अधिकार की बात है, हिस्सेदारी की बात है, नीतीश कुमार जी ने हमेशा न्याय किया है और उनको सम्मानित ढंग से मंत्रालय भी दिया है। तो ऐसी परिस्थिति में उनके अंदर क्या चल रहा है, इसका जवाब तो अब वही दे सकते हैं।
तेईस तारीख को पटना में एक बड़ी बैठक होने वाली है, लेकिन उससे पहले बता दें कि महागठबंधन को एक बड़ा झटका लग गया। झटका क्या लगा वो भी बता दें कि जो संतोष कुमार सुमन यानी जीतन राम मांझी जो पूर्व मुख्यमंत्री थे, उनका बेटा संतोष सुमन जो कि नीतीश के कैबिनेट में मंत्रिमंडल में थे, उन्होंने साफ तौर पे अब जो है इस्तीफा दे दिया है। इस्तीफा देने के बाद वो बयान भी किए कि हमें विलय यानी हमारी जो पार्टी है उसको विलय जदयू में करना चाह रहा था, जिसको लेकर के वो इस्तीफा दिए हैं और इस्तीफा देने के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किए हैं जिसमें ये साफ तौर पे बतलाए हैं। अभी हमारे साथ बात करने के लिए जदयू के प्रदेश प्रवक्ता हेमराज राम जी हैं। हम इनसे बात करेंगे कि आज जिस तरह से इस्तीफा दिए हैं मंत्रिमंडल से और उन्होंने बताया कि आप लोग विलय की ओर ले जा रहे थे, उनकी पार्टी को विलय जदयू में कर रहे थे, क्यों, किस लिए, क्या ऐसा आया?
हम तो ये कहना चाहेंगे कि अभी कुछ दिन पहले आदरणीय जीतन राम मांझी जी का बयान आप लोगों ने सुना होगा। उन्होंने कहा था कि नीतीश कुमार जी ने मुख्यमंत्री का पद मुझे सौंप कर एक ऐतिहासिक काम किया, ऐसा कोई कर नहीं सकता है। और मैं जिंदगी भर नीतीश कुमार जी के साथ हूँ, उन जब तक जिंदा रहूँगा राजनीतिक रूप से नीतीश जी का साथ देता रहूँगा। अभी एक दो रोज पहले भी आपने सुना होगा, उन्होंने उनका बयान आया था कि जो है हम जो पार्टी है, हमें सीट मिले ना मिले, एक भी सीट अगर नहीं मिलता है वैसी परिस्थिति में भी हम नीतीश कुमार जी के साथ हैं, महागठबंधन के साथ हैं। तो जहां इस तरह के बयान आ रहे हैं और देश की जो हालात है, देश में जो संकट पैदा हुआ है, जो देश के अंदर जो अनुसूचित जातियां हैं, जनजातियां हैं, जो कमजोर वर्ग के लोग हैं, गरीब वर्ग के लोग हैं, जो वर्तमान सरकार ने जो किया है उसका प्रतिफल इस देश के अंदर महंगाई बढ़ी, बेरोजगारी बढ़ी, अनुसूचित जातियों के हक में हकमारी की गई बड़े पैमाने पर। अभी आपने देखा कि जो है पूर्व में जो केंद्र प्रायोजित एक योजना थी, बाबू जगजीवन राम छात्रावास योजना, उस उस योजना के तहत प्रत्येक प्रखंड मुख्यालय में जो अनुसूचित जाति बहुल्य प्रखंड मुख्य है, उस प्रखंड मुख्यालय में एक सौ छात्र छात्राओं के लिए छात्रावास संचालित कराना था बनाकर। तो इस तरह से उस योजना को केंद्र सरकार ने खत्म कर दिया। दूसरा जो है पिछड़ी अति पिछड़ी जातियों के बच्चों का जो एक क्लास से लेकर आठ क्लास तक के बच्चों को जो छात्रवृत्ति दी जाती थी, उस छात्रवृत्ति को भी केंद्र सरकार ने बंद कर दिया। तो ये संतोष सुमन जी इस्तीफा सौंपे हैं, इसकी जानकारी हमें भी मिली है। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं इस संदर्भ में, या पिताजी के संकल्प को पूरा करना है कि नहीं करना है।
संतोष सुमन संतोष सुमन ने तो साफ तौर पे कह दिया कि वो तो महागठबंधन के साथ रहेंगे, लेकिन JDU के जो नेता है वो उनकी पार्टी को विलय करना चाहती थी JDU में, ये क्यों, क्या परिस्थिति आया है?
क्या इस तरह का तो कोई औपचारिक बयान कभी किसी पार्टी के तरफ से पहले से नहीं आया, इसलिए इस पर हम अभी कुछ बोलना मुनासिब नहीं समझते हैं।
जब से एनडीए के साथ वो लोग थे, एनडीए की सरकार में आप लोग थे, उस समय उनको उनके पास दो मंत्रिमंडल थे और जैसे ही महागठबंधन में आए तो मंत्रिमंडल एक मिला, उस समय से भी खटपट चल रहा था संतोष सुमन की।
देखिए, जहाँ तक हक और अधिकार की बात है, हिस्सेदारी की बात है, नीतीश कुमार जी ने हमेशा न्याय किया है और उनको सम्मानित ढंग से मंत्रालय भी दिया है। तो ऐसी परिस्थिति में उनके अंदर क्या चल रहा है, इसका जवाब तो अब वही दे सकते हैं। लेकिन आदरणीय नेता श्री नीतीश कुमार जी सभी वर्गों के लिए, सभी धर्म के लोगों के लिए समान रूप से न्याय के साथ विकास करते हैं।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। ये हमारे साथ जदयू के प्रदेश प्रवक्ता हिमराज राम जी थे। इन्होंने साफ तौर पर बताया कि वो किनके साथ रहना चाहते हैं, वो उनके ऊपर सोचने के लिए उनको दिया गया है। फिलहाल आपकी इसमें क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप जनता जंक्शन देख रहे थे, मेरा नाम ऋषि।